Hello Everyone, स्वागत है आपका दस Dumdaar Rojbolejaanewaleevakya की Series के पार्ट 71 में। इस Series के हर एक पार्ट में हम बड़े ही काम के 10 Daily Use English Sentences सीखते हैं और उनकी प्रैक्टिस करते हैं बहुत ही कम समय में। सो गाइज, आज का हमारा फर्स्ट सेंटेंस है, इस जगह की खासियत क्या है? इसको English में बोलेंगे What is the specialty of this place? What is the specialty of this place? Specialty means खासियत। इस जगह की खासियत क्या है? What is the specialty of this place? Second sentence is, उसने माना कि पैसे उसी ने चुराए थे। इसको English में बोलेंगे He confessed that it was him who stole the money. He confessed that it was him who stole the money. उसने माना कि वो वही था जिसने पैसे चुराए। उसने माना कि उसी ने पैसे चुराए थे। He confessed that it was him who stole the money. Third sentence is, किसने किसको मारा? Who hit whom? Who hit whom? किसने किसको मारा? Who hit whom? Fourth sentence is, जाओ तुम उसी से बात करो। इसको English में बोलेंगे Go and talk to him only. Go and talk to him only. जाओ तुम उसी से बात करो, जाकर उसी से बात करो। Go and talk to him only. Fifth sentence is, थोड़ा थोड़ा करके खाओ। Eat little by little. Eat little by little. Little by little means थोड़ा थोड़ा करके, थोड़ा थोड़ा करके खाओ। Eat little by little. Six sentences, table से बर्तन हटा दो। Move the dishes off the table. Move the dishes off the table. Seven sentences, मुझे तुम्हारी सारी करतूतें पता हैं। ये हम नेगेटिव सेंस में बोलते हैं सेंटेंस, जिससे हमारा मतलब ये होता है कि मुझे तुम्हारे सारे बुरे काम पता हैं, सारी करतूतें पता हैं। इसको English में बोलेंगे I know all your misdeeds. I know all your misdeeds. मुझे तुम्हारी सारी करतूतें पता हैं, मुझे तुम्हारे सारे बुरे काम पता हैं। I know all your misdeeds. Eight sentences, वो तो बहुत बड़ा गुस्सैल है। इसको English में बोलेंगे He is very hot tempered. He is very hot tempered. Hot tempered means गुस्सैल, बहुत गुस्सा करने वाला। वो तो बहुत बड़ा गुस्सैल है। He is very hot tempered. Nine sentences, तुम इतने चुगलखोर क्यों हो? इसको English में बोलेंगे Why are you such a backbiter?
Why are you such a backbiter? Backbiter means चुगलखोर, लोगों की चुगली करने वाला। तुम इतने चुगलखोर क्यों हो? Why are you such a backbiter? Last sentence of the day is, तुम एक बार मुझे खबर दे सकते थे। You could have informed me once. You could have informed me once. तुम एक बार मुझे खबर दे सकते थे। You could have informed me once. So guys, that's all for today. I hope ये सारे सेंटेंसेस आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेंगे। इनमें से आपका फेवरेट सेंटेंस कौन सा था मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे मेरे रोज़ आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। चलिए अब हम मिलेंगे कल पार्ट 72 में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।